Hello guys, class twelve solution chapter का थर्ड वीडियो है और आज के वीडियो में vapour pressure of liquid solutions and Raoult's law के बारे में कंप्लीट स्टडी करेंगे। ये video exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि raoults law के ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस लगभग सभी एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। इसके अलावा raoults law solution chapter के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक में से एक टॉपिक है, इसीलिए ये वीडियो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। आज की वीडियो में हम इन सभी टॉपिक्स को कंप्लीट कवर करेंगे। इसके अलावा प्रीवियस वीडियो में हमने type of solution and solubility के बारे में कंप्लीट स्टडी कर लिया है। मैं रिकमेंड करता हूँ ये वीडियो कंप्लीट देखने से पहले आप जो पहले की टू वीडियोज़ हैं उनको देख लीजिए, आपको चैप्टर ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। चलिए पहले हम बात कर लेते हैं आज के वीडियो के first topic, that is vapour pressure of liquid solutions. इस टॉपिक में दो टर्म आ रही हैं, एक है vapour pressure और एक है लिक्विड सॉल्यूशन। एक एक करके दोनों टर्म को समझते हैं, फिर आगे बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं हम लिक्विड solutions की। लिक्विड solutions क्या होते हैं? ऐसे solutions जिनमें सॉल्वेंट लिक्विड स्टेट में हो और सॉल्यूट जो है वो सॉलिड, लिक्विड, गैस किसी भी फिजिकल स्टेट में प्रेजेंट हो, ऐसे सभी solutions को हम लिक्विड solutions बोलते हैं। अब लिक्विड solutions जो होते हैं उनमें सॉल्वेंट लिक्विड जो होता है वो वॉलेटाइल टाइप का या वॉलेटाइल नेचर का होता है। अब वॉलेटाइल का मतलब क्या होता है? ऐसे लिक्विड्स जो एवोपरेट होकर वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं उन लिक्विड्स को हम बोलते हैं वॉलेटाइल लिक्विड। तो लिक्विड solutions में जो सॉल्वेंट होगा वो वॉलेटाइल लिक्विड होगा, जबकि सॉल्यूट जो होगा वो वॉलेटाइल और नॉन वॉलेटाइल दोनों नेचर का हो सकता है। ठीक है, इस चैप्टर में हम जो जिन लिक्विड solutions की बात कर रहे हैं वो टू टाइप के लिक्विड solutions हैं। एक है लिक्विड इन लिक्विड टाइप का लिक्विड सॉल्यूशन और एक है liquid in solid in liquid type का लिक्विड सॉल्यूशन। यहाँ पे एक टर्म और आती है बाइनरी सॉल्यूशन। बाइनरी solutions का मतलब क्या होता है? ऐसे solutions जिनमें सॉल्वेंट के अलावा सिर्फ एक ही सॉल्यूट प्रेजेंट हो। एक ही सॉल्यूट का मतलब क्या है? जैसे सॉल्वेंट है, सॉल्वेंट तो एक ही होता है जो एक्सेस या लार्ज क्वांटिटी में प्रेजेंट होता है। जैसे water plus N A C L लिया मैंने, वाटर एंड सोडियम क्लोराइड लिया, तो वाटर इसमें एक सॉल्वेंट है और सोडियम क्लोराइड यहाँ पे एक सॉल्यूट है, तो यहाँ पे एक सॉल्वेंट और एक सॉल्यूट है। इस तरह के solutions होते हैं उनको हम बाइनरी सॉल्यूशन बोलते हैं। या फिर एक और एग्जाम्पल ले लीजिए, जैसे वाटर में इथेनॉल मैंने मिक्स किया तो वाटर यहाँ पे सॉल्वेंट है और इथेनॉल जो है वो यहाँ पे सॉल्यूट है। तो इस तरह के जो solutions हैं उनको हम बाइनरी solutions बोलते हैं। क्लियर है? तो आज की वीडियो में हम दो टाइप के binary solutions, binary liquid solutions के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले लिक्विड इन लिक्विड टाइप के liquid solution and second type के liquid in solid in liquid type के लिक्विड solutions. तो फर्स्ट पैराग्राफ में जो मैंने अभी आपको बताया है वही सब कुछ लिखा हुआ है, चाहे तो आप इसको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट जो टर्म है वो है vapour pressure, क्योंकि इस वीडियो में कई बार इस vapour pressure का जिक्र होगा, इसलिए इसका कॉन्सेप्ट और बेसिक डेफिनेशन जो है वो पहले जान लीजिए, जिससे आपको इस चैप्टर में आगे बढ़ने में आसानी लगेगी। देखो, मैंने आपको बताया था कि वॉलेटाइल लिक्विड्स, वॉलेटाइल लिक्विड्स का एक कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। जैसे आपने एक एसीटोन लिया, एसीटोन एक वॉलेटाइल लिक्विड है।
अब एसीटोन मैंने लिया और एसीटोन को मैंने क्या किया, एक क्लोज कंटेनर में रख दिया। अब क्लोज कंटेनर में रखा तो एसीटोन वॉलेटाइल है, इसका मतलब क्या है, वो उसकी वेपर्स बनना स्टार्ट होंगी। टेम्परेचर अगर कम होगा तो कम वेपर्स बनेंगे, टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो ज़्यादा वेपर्स बनेंगे। टेम्परेचर सिर्फ इतना ही रोल प्ले करता है कि एवापोरेशन की रेट को इंक्रीज या डिक्रीज कर सकता है, ठीक है। लेकिन एवापोरेशन वॉलेटाइल लिक्विड्स का हर टेम्परेचर पे होगा, ठीक। अब स्टार्ट में जैसे, क्योंकि वॉलेटाइल लिक्विड है, इस लिक्विड में से वेपर्स बनना स्टार्ट हुई और वेपर्स के लिए बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं है, इसीलिए यहाँ पे ये जो एम्प्टी स्पेस है उसमें इस वॉलेटाइल लिक्विड की वेपर एक्यूमुलेट होना स्टार्ट होंगी। और एक्यूमुलेशन जैसे ही होगा वहाँ पे जो ये वॉलेटाइल लिक्विड की वेपर्स जो हैं उनके बीच में आपस में कॉलिजन होगा, और कॉलिजन होगा तो एग्रीगेशन हो सकता है, और एग्रीगेशन होने को ही हम क्या बोलते हैं, कंडेंसेशन बोलते हैं, यानी कि अगेन वेपर्स लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट हो जाएंगी। और ये प्रोसेस कंटिन्यू चलेगा, मतलब लिक्विड जो है वो वेपर फॉर्म में कन्वर्ट होगा और वेपर जो है वो लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट होगा, और एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में रेट ऑफ एवापोरेशन और रेट ऑफ कंडेंसेशन दोनों इक्वल हो जाएंगी। इस ही स्टेट को इक्विलिब्रियम स्टेट बोलते हैं। अब इक्विलिब्रियम स्टेट पे क्या होगा कि जो वॉलेटाइल लिक्विड है उसका कुछ अमाउंट तो लिक्विड स्टेट में रहेगा, लेकिन कुछ अमाउंट जो है वो वेपर फॉर्म में यहाँ एम्प्टी स्टेट में, एम्प्टी स्पेस में आ जाएगा। अब ये जो वेपर के मॉलिक्यूल्स जो हैं वो इस लिक्विड की सरफेस के ऊपर क्या करेंगे, एक प्रेशर अप्लाई करेंगे, और इसी प्रेशर को हम क्या बोल रहे हैं, vapour pressure बोलते हैं, ठीक है। डेफिनेशन कैसे बोल देंगे, a liquid at given temperature vaporize and under equilibrium condition the pressure exerted by vapour of liquid over the liquid phase is called vapour pressure. Clear है, समझ में आ गया vapour pressure क्या होता है। चलिए आगे बात करते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक की, vapour pressure of liquid liquid solution. देखो हमने अभी solutions के बारे में जो बात की थी उनमें से पहले हम किसकी बात कर रहे हैं, लिक्विड इन लिक्विड टाइप के solutions की vapour pressure को किस तरह से कैलकुलेट किया जा सकता है उसके बारे में बात करेंगे। अब लिक्विड इन लिक्विड टाइप के solutions का vapour pressure कैलकुलेट करने के लिए हमने एक क्या लिया है, सॉल्यूशन लिया है। अब सॉल्यूशन में दो कंपोनेंट है, क्योंकि मैंने आपको अभी बताया था कि हम यहाँ पे किस तरह के solutions की बात करेंगे, बाइनरी solutions. एक कंपोनेंट यानी कि एक सॉल्वेंट है और एक सॉल्यूट है। यहाँ पे ncert में कंपोनेंट वन एंड कंपोनेंट टू बोल रखा है। कंपोनेंट वन जो है जनरली वो सॉल्वेंट के लिए यूज कर रहे हैं और कंपोनेंट टू जो है वो सॉल्यूट के लिए यूज कर रहे हैं, ठीक है। अब इसके आगे के पैरामीटर समझ लीजिए। और दोनों ही लिक्विड जो हैं, ये दोनों ही लिक्विड क्या हैं, वॉलेटाइल नेचर के हैं। मतलब ये दोनों को अगर आप क्लोज कंटेनर में रखेंगे तो इन दोनों की ही वेपर्स बनेंगे और उनकी वजह से इनके ऊपर vapour pressure एग्जर्ट होगा सॉल्यूशन के ऊपर।
अब ये दोनों ही component one and component two लिए और इनका कुछ अमाउंट जो है वो वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, जिसकी वजह से इनका vapour pressure जो है पार्शियल वेपर दोनों एक जो है दोनों की वेपर्स की वजह से टोटल प्रेशर जो एग्जर्ट हो रहा है इस सॉल्यूशन के ऊपर उसको हमने बोल दिया पी टोटल। और इनकी vapour pressure की वजह से जो पार्शियल vapour pressure है फर्स्ट कंपोनेंट की वजह से वो पी वन है और सेकंड जो कंपोनेंट है उसकी वजह से पार्शियल vapour pressure जो है वो पी टू है। सॉल्यूशन में लिक्विड सॉल्यूशन जो है उसमें फर्स्ट कंपोनेंट के जो मोल फ्रैक्शन है that are X one and second component के मोल फ्रैक्शन एक्स टू है। ये सभी पैरामीटर्स मैंने आपको बता दिए। अब इन सभी पैरामीटर्स मतलब total pressure, partial vapour pressure और मोल फ्रैक्शन इन सॉल्यूशन, इन सभी के बीच में क्वांटिटेटिव रिलेशनशिप बताने के लिए सबसे पहले जो रिलेशनशिप बताया वो एक फ्रेंच केमिस्ट थे फ्रेंकोइस मार्टी राउल्ट, जिसको हम raoults law के नाम से भी जानते हैं। और raoults law क्या बताता है, पहली पहला क्वेश्चन आया कि raoults law किसके लिए यूज किया जाता है कि total vapour pressure, total vapour pressure, partial vapour pressure of different component and mole fraction of different component in solution में क्वांटिटेटिव रिलेशनशिप रिलेशनशिप बताने के लिए जो लॉ यूज किया जाता है उसी को हम क्या बोलते हैं, raoults law बोलते हैं। अब raoults law क्या बोलता है देखना, for a solution of a volatile liquids. यहाँ तक आपको समझ में आया कि जो सॉल्यूशन लेना है उसमें दोनों लिक्विड कैसे होने चाहिए, वॉलेटाइल नेचर के हैं। The partial vapour pressure of each component, partial vapour pressure का मतलब क्या है, फर्स्ट कंपोनेंट की वजह से उसका partial vapour pressure P one, second component की वजह से partial vapour pressure P two of the solution is directly proportional to its mole fraction present in solution. मतलब P one जो है partial vapour pressure due to first component is directly proportional to mole fraction of first component present in solution is directly proportional, दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे। और सेकंड जो सेकंड कंपोनेंट है उसका पार्शियल vapour pressure जो होगा वो सेकंड कंपोनेंट के मोल फ्रैक्शन जो सॉल्यूशन प्रेजेंट है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। क्लियर है? प्रोपोर्शनल साइन हटा के प्रोपोर्शनेशन कांस्टेंट लगाएंगे तो यहाँ पे P one equal to हो जाएगा P one naught X one. इसी तरह से यहाँ पे P two equal to हो जाएगा P two naught X two. अब P one not और P to not क्या है, P one not जो है वो प्योर स्टेट में vapour pressure है, ठीक है। जो कंपोनेंट वन है उस कंपोनेंट वन का प्योर स्टेट में जो vapour pressure है उसको P one not बोल रहे हैं। और P to not क्या है कि सेकंड कंपोनेंट का प्योर स्टेट में vapour pressure जो है उसको हम P to not बोल रहे हैं। क्लियर है, समझ में आ गया।
तो हमने P one और P one, P to और x one, x to इनके बीच में रिलेशन हमने निकाल लिया है। ये रिलेशन आपको याद रखने हैं, है ना। ये मैंने यहाँ पे इस तरह से लिख दिया, या फिर ये वैसे लिखे हुए हैं, इसको मैं अगर मार्क कर दूँ, यहाँ पे हाईलाइट कर देता हूँ, ये वाला रिलेशन और कौन सा, ये वाला रिलेशन, दो रिलेशन आपको समझ में आ गए, P one equal to P one naught X one और P two equal to P two naught X two. Clear है, समझ में आया। चलिए आगे हम बात करते हैं कि अभी हमने पांच पैरामीटर बताए थे, P one, P to ये partial vapour pressure of component one and two थे, एक्स वन, एक्स टू ये mole fraction of component one and two in solution state थे, और एक था टोटल प्रेशर, है ना, टोटल पी टोटल। अब हम पी टोटल के बारे में अभी तक हमने बात नहीं किया, raoults law में पी टोटल के बारे में नहीं बताई है। पी टोटल और पार्शियल vapour pressure इनके बीच में रिलेशन जो है वो डाल डेल्टन्स लॉ से हम निकाल सकते हैं। Dalton's law of partial pressure क्या बोलता है कि total pressure of different gases या vapours is equal to sum of all partial pressure of the component. मतलब टोटल प्रेशर जो होगा वो किसके इक्वल होगा, partial vapour pressure of first component and partial vapour pressure of second component. हम बाइनरी सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे ये ये इसका क्या हो जाएगा, टोटल प्रेशर और partial vapour pressure of first and second component के बीच में रिलेशन हो गया। यहाँ पे अगर मैं इसको मार्क करूँ तो ये जो है यहाँ पे इस तरह से लिखा हुआ है, ठीक है, क्लियर है, समझ में आया। अब इनकी वैल्यू जो है, ये वाला टोटल प्रेशर जो है, ये टोटल प्रेशर और इसकी वैल्यू P one और P to जो है इनकी वैल्यू यहाँ से पुट करेंगे तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी, ये वैल्यू आ जाएगी P total equal to P one की जगह मैं लिख सकता हूँ P one naught X one और P to की जगह मैं लिख सकता हूँ क्या, P two X two, P two naught X two, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा आगे का जो स्टेप है उसको मैं थोड़ा सा अलग से आपको करके दिखा देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे आप डायरेक्ट लिखा हुआ है तो हो सकता है आपको ये समझ में ना आए, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा अलग कर लेता हूँ और इसको आपको करके दिखाता हूँ। ये वाला जो रिलेशन आप देख रहे हैं ये कैसे आया है इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको करके बता देता हूँ। देखो अभी हमने क्या बताया भाई, पी टोटल, पी टोटल को मैं पी टी लिख देता हूँ, P one plus P two. P one की वैल्यू हमने लिख दी है P one naught X one plus P two की वैल्यू लिखी है हमने P two naught X two, okay. अब मोल फ्रैक्शंस जो हैं उनके बारे में हमें पता है कि total mole fraction of all component, जैसे एक्स वन और एक्स टू दो ही कंपोनेंट है, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन की इक्वल होती है, मतलब जितने भी मोल फ्रैक्शन होते हैं सॉल्यूशन में उन सभी का सम करेंगे तो वन आएगा। यहाँ पे दो ही कंपोनेंट वन एंड टू, तो दोनों के अगर मोल फ्रैक्शन का सम करेंगे तो वो वन आएगा। अब मैं इस वाली जो इक्वेशन है उसमें x, इस पूरी की पूरी इक्वेशन को एक्स वन के फॉर्म में या एक्स टू के फॉर्म में लिख सकता हूँ। यहाँ पे जो रिलेशन लिखा हुआ है, कहाँ पे ये वाला ये वाला जो रिलेशन लिखा हुआ है ये किसके फॉर्म में लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है भाई आपका किसके फॉर्म में, एक्स टू के फॉर्म में। पहले मैं एक्स टू के फॉर्म में लिख के बताऊंगा, फिर एक्स वन के फॉर्म में भी लिख लेंगे। देखो अगर मैं एक्स वन को एक्स वन की जगह क्या लिख सकता हूँ, इस एक्स टू को इधर लेके चला जाऊँ, वन माइनस एक्स टू लिख सकता हूँ। तो एक्स वन की जगह मैंने क्या लिख सकता हूँ, वन माइनस एक्स टू लिख सकता हूँ। देखो पी वन not और एक्स वन की जगह मैंने लिख दिया वन माइनस एक्स टू, लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। पी टू not और एक्स टू, थोड़ा सा इसको मल्टीप्लाई करो, पी वन not को इसमें अंदर मल्टीप्लाई किया तो P one naught multiply by one किया तो पी वन not आ गया। ये P one naught X two plus P two naught X two ये आ गया। क्लियर है। इसको थोड़ा सा रीअरेंज कर देते हैं, पी वन not, अब इसको ये वाली वैल्यू जो है इसको पहले लिख देता हूँ, P two naught X two minus P one naught X two, ठीक। आगे चलते हैं, पी वन not एक प्लस, अब इनमें से एक्स टू जो है वो कॉमन निकाल दूं, मैंने एक्स टू कॉमन निकाल दिया और यहाँ पे क्या बच जाएगा, P two naught minus P one naught, ठीक है। और ये क्या आ गया, टोटल प्रेशर आ गया, ठीक है भाई, समझ में आया। और ये ही कहाँ पे आ रहा है, यही यहाँ पे भी आ रहा है, पी वन not, ये वाला P one naught P two minus P one, P two naught minus P one naught multiply by X two. Clear है, समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं। ओके, आगे बात करते हैं। देखो अभी मैंने जो है वो यहाँ पे किसको रिप्लेस किया था, एक्स वन को रिप्लेस किया था एक्स टू के फॉर्म में। दूसरा वैसे ncert में एक ही दे रखा है, लेकिन दूसरा भी आपको पता होना चाहिए। हम ऐसा भी तो कर सकते हैं, जरूरी थोड़ी है कि हम ये वाला ही फॉलो करें, एक्स वन को ही रिप्लेस करना है, एक्स टू को भी तो रिप्लेस कर सकते हैं ना। जैसे ये एक्स टू की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, वन माइनस एक्स वन, और एक्स टू को यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हैं। मैं दोबारा एक बार इसको और करके बता देता हूँ। देखो अभी हमने जो बताया था वो क्या था, P total equal to P one naught X one plus P two naught X two, ठीक है। और यहाँ पे मैंने X one plus X two equal to one था टोटल मोल फ्रैक्शन, तो यहाँ पे एक्स टू इक्वल टू क्या होगा, वन माइनस एक्स वन, और इस एक्स टू की वैल्यू को यहाँ पे मैं इसको क्या कर सकता हूँ, रिप्लेस कर देता हूँ, P one naught X one, ये तो यही रहा, plus P two naught X two की वैल्यू क्या किससे रिप्लेस करूँ, वन माइनस एक्स वन से, ठीक है। लिखिए इसको P one naught X one plus P two naught, अब ये जो है वो आएगा minus P two naught X one. Clear है, समझ में आ गया। अब एक्स वन वाली जो वैल्यूज हैं उनको मैं एक साथ लिख देता हूं और पी टू को आगे लिख देता हूं। ये पी टू not ये लिख दिया, plus P two naught plus, अब यहां पे मैंने एक्स वन कॉमन निकाला, ठीक है, और P one naught minus P two naught ये लिख दिया। तो ये भी तो क्या आया, टोटल प्रेशर ही आया। तो कहने का मतलब क्या है, टोटल प्रेशर की दो आपके पास आ गए, टोटल प्रेशर ये भी टोटल प्रेशर है, और आप इसको क्या लिख सकते हैं, P two naught plus P two P one naught P one naught minus P two naught multiply by X one. ये भी हमारा क्या है, टोटल प्रेशर का ही फॉर्मूला है। ये भी टोटल प्रेशर का फॉर्मूला है तो ये भी टोटल प्रेशर का ही फॉर्मूला है। दोनों मैंने आपको सॉल्व करके बता दिया, यहाँ पे थोड़ा शॉर्टेज में था इसलिए मैंने यहाँ पे आपको करके बता दिया। क्लियर है, समझ में आ गया? दोनों ही, ये वाला फॉर्मूला भी सही है टोटल प्रेशर के लिए और ये वाला फॉर्मूला भी सही है, दोनों एक तरह से कह सकते हैं एक ही टाइप के फॉर्मूला हैं। क्लियर है, समझ में आ गया? इनका सभी का सिंबल्स का मतलब आपको समझ में आ चुका है। टोटल प्रेशर पीटी है, पी टू not जो है वो प्योर फॉर्म में vapour pressure है सेकंड कंपोनेंट का, पी वन not जो है वो प्योर फॉर्म में vapour pressure है फर्स्ट कंपोनेंट का, X one mole fraction of first component in solution और एक्स टू जो है वो mole fraction of second component in solution. ये सभी इसके सिंबल है। ठीक, चलिए जी आगे बात करते हैं। अब ये हमने ये वाली इक्वेशंस तो निकाल ली हैं, ठीक है, ये इक्वेशंस निकाल ली हैं, लेकिन देखो ये इक्वेशंस आपको याद भी रखनी है ना, ये वाली दोनों इक्वेशंस याद रखनी है और इनके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। न्यूमेरिकल्स के लिए डायरेक्ट आपको फॉर्मूला याद होगा, न्यूमेरिकल आप आराम से कर लेंगे। ठीक है, सॉल्यूशन चैप्टर के न्यूमेरिकल्स काफ़ी ईजी हैं, है ना, कंपैरेटिवली। अब इनसे कुछ कॉन्क्लूजन्स हैं, उन कॉन्क्लूजन्स की बात कर लेते हैं। थ्री कॉन्क्लूजन्स हैं। सबसे फर्स्ट कॉन्क्लूजन है total vapour pressure over the solution can be related to the mole fraction of any one component. देखो भाई, टोटल vapour pressure की बात कर रहे हैं, टोटल vapour pressure, इसको मैं थोड़ा सा यहाँ ऐसे पी टी करके या पी टोटल करके लिख देता हूँ। तो ये टोटल vapour pressure जो है वो किसी भी एक कंपोनेंट के मोल फ्रैक्शन के ऊपर डिपेंड कर रहा है। देख लो यहाँ पे इस पी टी में यहाँ पे सिर्फ एक्स टू आ रहा है, या फिर दूसरे फॉर्म में भी लिख सकते हो तो इस वाले फॉर्मूला में सिर्फ एक्स वन आ रहा है। मतलब टोटल vapour pressure जो है वो सॉल्यूशन का वो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, किसी भी एक कंपोनेंट के मोल फ्रैक्शन के ऊपर डिपेंड कर रहा है। पहला कंक्लूजन। सेकंड कंक्लूजन क्या है, total vapour pressure over the solution varies linearly with the mole fraction of component two. अब यहाँ पे सिर्फ कंपोनेंट टू वाली बात कर रहे हैं क्योंकि ये वाला जो है वो एनसीईआरटी में नहीं गिवन है, कंपोनेंट वन के साथ में भी लीनियर ही होता है। कैसे होता है वो समझिएगा। देखो यार, यहाँ पे इसको मैं इस वाली इक्वेशन जो है, ये वाली इक्वेशन जो है, इसको आप लीनियर इक्वेशन की जो जनरल इक्वेशन है y equal to c plus m x से कंपेयर कर सकते हैं, है ना। Y जो है वो टोटल प्रेशर है और c intercept ये पी वन not है और यहाँ पे ये P two naught minus P one naught ये स्लोप है और एक्स टू जो है वो y axis है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर देखें तो ये जो इक्वेशन, ये जो टोटल vapour pressure की जो इक्वेशन है वो इस लीनियर इक्वेशन के साथ में मैच कर रही है। मतलब इसके साथ में जो रिलेशन होगा x और y में जो रिलेशन होगा वो लीनियर रिलेशन होगा, है ना। यानी कि टोटल प्रेशर और mole fraction of second component में जो रिलेशन होगा वो लीनियरली वो वेरी करेंगे। क्लियर है? ये ये आगे हम ग्राफ देखेंगे तो यहाँ से भी आप इन सब चीज़ों को कंपेयर कर सकते हैं, लेकिन अभी मैं सिर्फ इन इनके जो कंक्लूजन्स आए हैं यहाँ पे, ये वाले जो जो हमने पढ़े हैं, ये raoults law के बेसिस पे जो कंक्लूजन्स हैं या इक्वेशंस हैं उनसे ही मैं कंक्लूजन्स बता रहा हूँ। इन कंक्लूजन्स को आप इन ग्राफ से भी आराम से वेरीफाई कर सकते हैं। एक बार ग्राफ भी समझ लोगे तब और अच्छे से समझ में आएगा। चलिए नेक्स्ट कंक्लूजन है, depending on the vapour pressure of the pure component one and two, total pressure over the solution decrease or increase with the increase of the mole fraction of the component। देखो ध्यान से समझना इसको। थर्ड जो है वो क्या है, जो टोटल vapour pressure है, ये पीटी जो है वो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है भाई, इसके ऊपर डिपेंड कर रहा है। जो प्योर फॉर्म में vapour pressure है पी वन not और पी टू not, इनके ऊपर डिपेंड कर रहा है। फर्स्ट लाइन में ये depending on the vapour pressure of the pure component one and two, total vapour pressure over the solution, पूरे सॉल्यूशन की अगर हम बात करें, डिक्रीज और increase with the increasing the mole fraction of increasing the mole fraction of component one. Component one की वैल्यू जैसे जैसे इंक्रीज होगी वैसे वैसे ये जो वैल्यू है टोटल vapour pressure जो है वो इंक्रीज या डिक्रीज हो सकता है। डिपेंड किसके ऊपर करेगा, डिपेंड करेगा पी वन not और पी टू not की वैल्यूज के ऊपर। अगर इसको मैं थोड़ा सा और एलेबोरेट करना चाहूँ तो आप इस तरह से इसको देखना, इसको मैं थोड़ा सा यहाँ से ये एक और पेज ले लेता हूँ और इसको आप और थोड़ा सा अच्छे से एलेबोरेट मैं कर सकता हूँ। देखो कैसे, अभी हमने बात की कि जो वैल्यू है कौन सी भाई, ये वाला, देखो टोटल प्रेशर की जो इक्वेशन है that is P total equal to P one naught, इसी को ले लेता हूँ, कोई सी भी ले सकते हो आप, दूसरी वाली भी ले सकते हो, P two naught minus P one naught और एक्स टू। अब यहाँ पे देखो जो टोटल vapour pressure है उसका स्लोप जो होगा ये m, ये ही है, y is equal to C plus m x, ये होगा, ठीक। चलिए जी, अगर मैं बात करूं P two naught minus P one naught, ये वैल्यू अगर पॉजिटिव है, अगर ये वैल्यू पॉजिटिव है, पॉजिटिव वैल्यू का मतलब क्या हुआ भाई कि जो स्लोप जो होगा वो इस तरह से वेरी करेगा, मतलब स्लोप जो होगा वो पॉजिटिव होगा, ये सुनो है ना। अगर ये वैल्यू पॉजिटिव है मतलब पी टू की वैल्यू ज़्यादा है, पी वन की वैल्यू कम है, तो ओवरऑल वैल्यू जो आएगी वो पॉजिटिव आएगी। पॉजिटिव का मतलब टोटल प्रेशर और एक्स टू वाला जो ग्राफ है वो इस तरह का ग्राफ होगा, ठीक है, मतलब पॉजिटिव स्लोप के साथ में ग्राफ होगा। लेकिन अगर पी टू not और पी वन not की वैल्यू नेगेटिव आए, नेगेटिव कब आएगी, जब ये पॉजिटिव कब आएगी, पॉजिटिव का तो मैं लिख देता हूं जब पी टू की वैल्यू, पी टू not की वैल्यू पी वन not से ज्यादा होगी। नेगेटिव कब आएगी ये वैल्यू, ये वैल्यू नेगेटिव तब आएगी जब पी वन not ज़्यादा होगा, पी वन not ज़्यादा होगा पी टू not से। तो ये वैल्यू किस तरह से आएगी, लीनियरली होगी लेकिन कुछ इस तरह से होगा, ठीक है, लीनियरली होगा लेकिन कुछ इस तरह से होगा। यहाँ पे एक्स टू होगा और यहाँ पे पी टी not होगा, तो जो स्लोप होगा वो नेगेटिव होगा। क्लियर है, समझ में आ गया ये वाली बात कि डिपेंड करता है कि जो इनकी वैल्यू जो है वो टोटल vapour pressure डिक्रीज या इंक्रीज भी हो सकता है। तो वो डिपेंड किसके ऊपर कर रहा है, ये डिपेंड कर रहा है जो प्योर फॉर्म में कंपोनेंट्स हैं उनके vapour pressure के ऊपर। क्लियर, समझ में आया? तो ये हमारे थ्री कंक्लूजन हो गए जो हमने raoults law के बेसिस पे जो आ, कुछ इक्वेशन डेराइव की थी उनके। अब हम बात कर लेते हैं इन स्लोप के ऊपर। अब इस स्लोप, इस ये जो ग्राफ है ना यार, इसको देख के कई बार स्टूडेंट बड़े परेशान होते हैं ये किस तरह का ग्राफ है। यहाँ पे एक ग्राफ नहीं है, ये तीन ग्राफ को एक साथ कंबाइन कर रखा है। देखो फर्स्ट ग्राफ ये है जो ये डॉट डॉट लाइन वाले दिख रहा है, ये वाला जो डॉट डॉट लाइन वाला दिख रहा है ये एक ग्राफ है ना। दूसरा ग्राफ ये वाला ग्राफ है, कैसे आए वो मैं भी बताता हूँ, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि यह तीन ग्राफ हैं और तीसरा ग्राफ ये वाला ग्राफ है। तीनों को अगर आप अलग अलग करके देखेंगे ना तो आपको बहुत ईजी लगेगा। पहले मैं आपको अलग अलग समझाता हूँ, फिर इसको कंबाइनली आप एक बार पढ़ना, फिर समझ में आएगा। देखो उन तीन में से सबसे पहला ग्राफ है पी वन और एक्स के बीच में, यानी कि मोल फ्रैक्शन और पी वन के बीच में। पी वन और मोल फ्रैक्शन के बीच में जो रिलेशन होता है वो होता है P one equal to P one naught multiply by X one. तो इसके लिए सबसे पहले एक्स वन की वैल्यू हम एक बार वन रखेंगे और एक्स वन की वैल्यू दूसरी बार जीरो रखेंगे, जिससे हमें दो पॉइंट मिल जाएंगे और उन दोनों पॉइंट्स को हम मैच कर देंगे तो हमें एक ग्राफ मिलेगा। देखो एक्स वन की वैल्यू सबसे पहले हम वन रखते हैं, इस इक्वेशन में एक्स वन की वैल्यू वन रखी तो पी वन की वैल्यू कितनी आ जाती है, पी वन not आ जाती है। इसका मतलब क्या है कि एक्स वन की वैल्यू वन का मतलब है कि सिर्फ इनिशियली मैंने क्या लिया कि फर्स्ट प्योर कंपोनेंट लिया, तो जो प्रेशर एग्जर्ट होगा वो किसका इक्वल होगा, पी वन not होगा। वो आप वैसे भी कॉमन सेंस से भी बता सकते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट वाला पॉइंट है जहाँ पे एक्स वन की वैल्यू वन है तो उसकी जो vapour pressure होगा पी वन not के इक्वल होगा। दूसरी वैल्यू जब हम एक्स वन की वैल्यू जीरो रख दें, एक्स वन की वैल्यू यहाँ पे जीरो रखी तो पी वन जो होगा वो जीरो आएगा, मतलब प्रेशर जो है वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यहाँ पे ये वाली वैल्यू आ जाएगी, मतलब एक्स वन की वैल्यू हमने जीरो रख दी तो प्रेशर जो है वो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो इनको हमने क्या किया, मैच कर दिया, तो ये फर्स्ट वाला ग्राफ आ गया। इसी तरह से सिमिलर बेसिस पे हम किसके कर सकते हैं, P two equal to P two naught X two, इसके लिए निकाल सकते हैं। वैसे ही एक्स वन की वैल्यू, एक्स टू की वैल्यू पहले वन रखें और एक्स टू की वैल्यू एक बार जीरो रखें।
x to की वैल्यू जैसी वन रखोगे तो P two equal to आ जाएगा P to not, है ना। तो x to की वैल्यू आपने जीरो रखी है ना, ये एक बार उल्टा ग्राफ बनाया, मतलब सिर्फ हमने एक्सिस जो है वो x और y वैसे ही हैं, सिर्फ हमने x y x axis जो है वो y axis जो है वो इधर ले लिया, वहाँ पे vapour pressure ही है। अगर मैंने x to की वैल्यू जो है वो वन रखी तो जो vapour pressure आएगा वो P to not आएगा, ये वाला। और x to की वैल्यू अगर मैंने जीरो कर दी, x to की वैल्यू मैंने अगर जीरो कर दी तो मेरे पास जो प्रेशर आएगा वो कितना आएगा, जीरो आ गया। तो ये मैंने लाइन ड्रॉ कर दी, तो ये P to के लिए लाइन आ गई। अब मैंने ऐसे क्यों किया, ये इसलिए किया क्योंकि मैं दोनों ग्राफ को एक साथ कंबाइन करके लिख सकूं। अगर मैं इन दोनों ग्राफ्स को कंबाइंड कर देता हूं तो कंबाइंड करने से मेरे पास क्या आएगा, ये इस तरह के ग्राफ आ जाएंगे। ये वाला ग्राफ इस तरह से आ गया, मतलब जो P one P to जो वेरी कर रहा है वो इस तरह से वेरी कर रहा है और P one जो वेरी कर रहा है वो इस तरह से वेरी कर रहा है। क्लियर है। दूसरा जो है वो हम टोटल प्रेशर भी और टोटल प्रेशर और vapour pressure के बीच में भी ग्राफ प्लॉट कर सकते हैं। वो चाहें तो हम इन दोनों ग्राफ के हर एक पॉइंट को ऐड करते हुए क्या करें, ग्राफ प्लॉट करें तो भी ये ग्राफ आ जाएगा। या फिर हम क्या कर सकते हैं, हमने जो टोटल प्रेशर की इक्वेशन पढ़ी है कौन सी, P one naught plus P two naught minus P one naught into X two, इससे भी ये ग्राफ आ जाएगा। एक बार इसमें x की वैल्यू वन रखें और एक बार इसमें x की वैल्यू ज़ीरो रखें तो भी हमारे पास ये ग्राफ आ जाएगा। या फिर इसको y equal to c plus m x से कंपेयर करेंगे तो x axis पे एक्स टू ले रखा है और y axis पे इसमें क्या ले रखा है, vapour pressure ले रखा है, टोटल vapour pressure ले रखा है, तो भी क्या आएगा, इंटरसेक्शन पॉइंट इंटरसेक्ट जो आएगा वो P one not आ जाएगा। ये P one not intersect आ गया है और ये लीनियर लाइन, ये वाली लीनियर फॉर्म में टोटल vapour pressure आ रहा है। क्लियर है, समझ में आ गया होगा आपको। तो ये जो ग्राफ है, टोटल तीन ग्राफ हैं, P one, P to और टोटल प्रेशर के साथ में vapour pressure और मोल फ्रैक्शन किस तरह से वेरी करते हैं इनके बारे में। क्लियर है, समझ में आ गया। तो आपको ये समझ में आ गया ये ग्राफ किस तरह से आए। ये तीन ग्राफ हैं और तीनों ग्राफ ये अलग अलग हैं, है ना। ये P to का ग्राफ किससे आया, P to वाला ग्राफ जो आया वो आया P two equal to P two naught X two से। ये P one वाला जो ग्राफ आया वो आया P one equal to P one naught X one से। और टोटल प्रेशर वाला जो ग्राफ आया है वो कौन सी इक्वेशन से आया है, P two equal to P one naught plus P two naught minus P one naught into X two, इस इक्वेशन से ये वाला ग्राफ आया है। क्लियर है, समझ में आ गया। तो आप कैसे भी निकाल सकते हो, ये ग्राफ आराम से कर सकते हैं। हाँ, यहाँ पे जो अजम्पशन लिया गया है वो ये लिया गया है कि जो P one note है वो कम है और P to note ज़्यादा है। देख भी सकते हो P one note की वैल्यू ये है, इतनी है, जबकि P to note जो है वो ज़्यादा है, इतनी है। P to note जो है वो कितना है, इतना है। तो यहाँ पे ये अजम्पशन लिया गया है कि जो सेकंड कंपोनेंट है वो मोर वॉलेटाइल है कंपैरेटिवली वन फर्स्ट कंपोनेंट के। क्लियर।
ओके, अब इसके बाद में नेक्स्ट हम बात करते हैं component one and two respectively respectively in the vapour phase, then the using Dalton law of partial pressure. मतलब अभी तक एक्स वन और एक्स टू क्या थे भाई, एक्स वन और एक्स टू जो थे वो mole fraction of first and second component in solution. लेकिन अगर हम वेपर फॉर्म में फर्स्ट और सेकंड कंपोनेंट की बात करें तो उनके मोल फ्रैक्शन वाई वन और वाई टू अगर हम कंसिडर कर लें तो पी वन को mole fraction of first component in vapour form के फॉर्म में लिखना चाहें तो पी वन हम लिख सकते हैं P one equal to Y one into total pressure. इसी तरह से पी टू को लिखना चाहें तो हम कैसे लिख सकते हैं, P two equal to mole fraction of second component in vapour form multiply by total total pressure. In general ये बोल सकते हैं कि पी आई जो जितने भी जितने भी कंपोनेंट्स हैं उन सभी कंपोनेंट्स के लिए कॉमन हम लिख सकते हैं P I equal to Y I into total pressure. Clear है, समझ में आ गया। तो ये हुआ हमारे किसके, raoults law के बारे में और इनके ग्राफ्स के बारे में। अब इनके बेस पे यहाँ पे एक क्वेश्चन गिवन है, इस क्वेश्चन को यहाँ पे एक बार कर लेते हैं। क्वेश्चन है vapour pressure of chloroform and dichloroethane at two ninety eight kelvin are two hundred mm of H G and four hundred mm of H G. ठीक है, तो मतलब कहने का मतलब ये two ninety eight kelvin temperature पे क्लोरोफॉर्म का जो C H C L three pure form में vapour pressure जो दे रखा है वो कितना दे रखा है, two hundred mm of H G, और प्योर फॉर्म में C H two C L two dichloroethane का जो vapour pressure गिवन है वो दे रखा है four fifteen mm of H G. Clear है। नेक्स्ट आगे बात करते हैं, क्या क्या पूछ रखा है, calculate the vapour pressure of the solution prepared by mixing of twenty five point five gram of C H three C L मतलब chloroform and forty gram of dichloroethane at two ninety eight kelvin. ठीक है, तो सबसे पहले हमें vapour pressure पूछ रखा है। ठीक है, अब vapour pressure के लिए क्या फॉर्मूला है, बड़ा सिंपल सा है। क्या है, P total equal to क्या होगा, P one naught plus P two naught minus P one naught multiply by X two. अब देखो ये तो हमें कैलकुलेट करना है, पी वन not और पी टू not इनकी वैल्यूज हमें पता है, लेकिन एक्स टू not के बारे में हमें नहीं पता है। पहले तो आप ये डिसाइड करें पी वन और पी वन not और पी टू not किस किस को हम अज्यूम कर रहे हैं। तो देखो भाई किसी को भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन हमने पहले भी बात कर ली है अभी कि पी टू not जो है वो ज़्यादा है पी वन not. अभी तक जितने भी हमने फॉर्मूला डेराइव किए हैं वो इस अजम्पशन के साथ में किए हैं। तो यहाँ पे टू नंबर कंपोनेंट ये होगा और वन नंबर कंपोनेंट ये होगा। क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए आगे बात करते हैं कि इनका मोल फ्रैक्शन निकालने के लिए सबसे पहले हमें किसकी रिक्वायरमेंट होगी, मोल्स निकालने होंगे। और मोल्स निकालने के लिए यहाँ पे मास तो गिवन है लेकिन मॉलिक्यूलर मास हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा। कर लेते हैं। देखो molecular mass of chloroform, chloroform का अगर मॉलिक्यूलर मास कैलकुलेट करेंगे तो वो कार्बन का ट्वेल्व, हाइड्रोजन का वन और क्लोरीन का थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, इतना एटॉमिक मास लेने के बाद में कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा one nineteen point five gram per mole. इसी तरह से molar mass of dichloromethane, dichloromethane का अगर मॉलिक्यूलर मास अगर कैलकुलेट करेंगे तो सेम कार्बन का ट्वेल्व, हाइड्रोजन का वन और क्लोरीन का थर्टी फाइव पॉइंट फाइव अगर लेंगे तो इसका मोलर मास जो आएगा वो कितना आएगा, eighty five point eighty five gram per mole आ गया। अब इसका मास जो दे रखा है, है ना, मास गिवन मास कितना है भाई, गिवन मास है क्लोरोफॉर्म का, क्लोरोफॉर्म कितना है twenty five point five, twenty five point five gram और ये क्लोरोफॉर्म है, ठीक है। और दूसरा है फोर्टी ग्राम डाइक्लोरोमेथेन, फोर्टी ग्राम क्या है, डाइक्लोरोमेथेन है, ठीक। अब यहाँ से मोल्स निकाल लेते हैं भाई, मोल्स मोल्स को एन से लिखते हैं, है ना। मोल ऑफ क्लोरोफॉर्म ये कितना आ जाएगा, twenty five point five divided by one one nine point five, तो ये वैल्यू आ जाती है पॉइंट टू वन थ्री मोल। इसी तरह से आप डाइक्लोरोमेथेन की वैल्यू कैलकुलेट करें तो वो कितनी आती है, फोर्टी डिवाइडेड बाई एटी फाइव, इसको कैलकुलेट करें पॉइंट फोर सेवन मोल्स आ जाते हैं, ठीक है। तो हमारे पास मोल्स आ गए भाई ना दोनों के, क्लोरोफॉर्म के भी डाइक्लोरोमेथेन के। अब हमें मोल फ्रैक्शन निकालना है, तो मोल फ्रैक्शन ऑफ सेकंड मतलब डाइक्लोरोमेथेन के हमें मोल फ्रैक्शन निकाल लेते हैं, क्योंकि हमें यहाँ पे अभी डाइक्लोरोमेथेन के ही मोल फ्रैक्शन रिक्वायर्ड हैं। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, डाइक्लोरोमेथेन का moles divided by total moles, total mole कितने हैं, point four seven plus point two one three. अब इस वैल्यू को आप कैलकुलेट करेंगे तो ये वैल्यू आएगी पॉइंट सिक्स एट एट। क्लियर है, समझ में आ गया। अब सारी वैल्यूज हमारे पास आ चुकी हैं, पी वन not है, पी टू not है, पी वन not है ये और एक्स टू है। इन वैल्यूज को पुट कर दें तो हमारे पास टोटल प्रेशर आ जाएगा, है ना। पी वन not जो है वो कितनी है, पी वन not है two hundred, P one naught two hundred मैंने लिखी, plus P two naught four fifteen minus P two naught आया two hundred, multiply by X two की वैल्यू जो आई है वो आई है point six eight eight. Clear है, यही वैल्यूज आएंगी। इन वैल्यूज़ को आप कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से जो प्रेशर की वैल्यू आएगी, vapour pressure जो आएगा वो आएगा three forty seven point nine M M of H G. आप कैलकुलेशंस को एक बार अगेन वेरीफाई कर सकते हैं, मैं जस्ट एक बार ये डायरेक्ट ही कैलकुलेशन लिख रहा हूँ, ठीक है। कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। तो फर्स्ट जो है वो वाला फॉर्मूला, फर्स्ट वाला क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया।
आगे है mole fraction of each component in vapour phase. Okay, mole fraction of each component in vapour phase मतलब क्या पूछ रखा है, ये पूछ रखा है mole fraction of Y one और वाई टू पूछा हुआ है। वाई वन और वाई टू क्या होगा, देखो P one equal to Y one और पी टोटल ऐसे था, ठीक है। तो वाई वन इक्वल टू क्या होगा, P one divided by P total, यही होगा वाई वन, ठीक है। और वाई टू सिमिलर पैटर्न पे क्या हो जाएगा, P two divided by P total. अब हमारे पास वाई वन की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए पी वन रिक्वायर्ड है, है ना। और पी वन जो है वो हम किस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं, पी वन कैलकुलेट करने के लिए क्या करना होगा, पी वन इक्वल टू हमें पता है P one naught into X one naught, X one है ना। और पी वन not की वैल्यू हमें अभी निकाली थी, कितनी है देखो गिवन है क्वेश्चन में, P one naught is two hundred, two hundred. X one की वैल्यू हमें पता नहीं है, एक्स टू की निकाली थी, एक्स वन की निकाल सकते हैं। तो एक्स वन की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं, X one equal to one minus X two, और वन माइनस एक्स टू कितना है पॉइंट सिक्स एट एट, और यहाँ से एक्स वन की वैल्यू आ गई है पॉइंट थ्री वन टू, तो यहाँ पे multiply by point three one two हम कर देंगे तो ये पी वन की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। पी वन की वैल्यू कितनी आई, इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, मल्टीप्लाई करने से ये आएगा sixty two point four M M of H G. इसी तरह से हम पी टू भी निकाल सकते हैं, क्योंकि पी टू की भी रिक्वायरमेंट यहाँ पे पड़ेगी ना, तो पी टू भी निकाल सकते हैं। तो पी टू not और X two, P two naught की वैल्यू है फोर फिफ्टीन और एक्स टू की वैल्यू यहाँ पे हमने निकाली थी पॉइंट सिक्स एट एट। इनको कैलकुलेट करें आप, कैलकुलेट करने से ये वैल्यू कितना आ जाएगा, इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास two eighty five point five. Okay, तो वाई वन और वाई टू की वैल्यू निकाल सकते हैं। पी वन की वैल्यू आ गई है हमारे पास ये, पी टू की वैल्यू आ गई है ये, यहाँ पे डिवाइडेड बाई टोटल प्रेशर के साथ में कर देंगे। तो देखो भाई वाई वन की वैल्यू निकाल लेते हैं यहाँ से, वाई वन की वैल्यू पी वन कितना है sixty two point four divided by कितना टोटल प्रेशर अभी निकाला था ये three forty seven point nine. इसको कैलकुलेट करें तो ये कैलकुलेट करने से आएगा हमारा कितना पॉइंट वन एट, ठीक है। वाई टू निकालना चाहें तो पी टू की value P two P two ये रहा two eighty five point five divided by three forty seven point nine और इसकी वैल्यू जो आएगी वो कितनी आ जाएगी पॉइंट एट टू। तो ये हमारे पास mole fraction in vapour form भी आ गया। क्लियर है, समझ में आया? अभी तक जितना भी हमने पढ़ा था वो आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट टॉपिक है Raoult's law as a special case of Henry's law. Raoult's law क्या था? Raoults law था कि vapour pressure of component one is directly proportional to mole fraction of that component in solution form. और इसको जब हमने प्रोपोर्शनल साइन हटाया था तो हमारे पास आ गया था इस तरह से।
या फिर सेकंड कंपोनेंट के लिए लिख रहे थे तो हम इस तरह से लिख रहे थे P two naught into X two, यही लिख रहे थे। या फिर हम इन जनरल ऐसा लिख सकते हैं P I equal to P I naught, जो भी हमारे पास कंपोनेंट है मल्टीप्लाई बाई उसका मोल फ्रैक्शन किसके किस में, सॉल्यूशन फॉर्म में। तो इसको हम जनरली ये लिख सकते हैं। ओके, और <clears throat> Henry law में हमने देखा था कि जो प्रेशर था वो सॉल्युबिलिटी के साथ में किस तरह से रिलेशन में था, P equal to K H multiply by X। तो यहाँ पे देखो P is equal to P I या P naught multiply by X one या X, ठीक है। यहाँ पे प्रेशर प्रेशर ये मोल फ्रैक्शन मोल फ्रैक्शन, या यहाँ पे सॉल्युबिलिटी को मोल फ्रैक्शन के फॉर्म में लिखा गया था। क्लियर है। तो अगर ये जो हेनरीज लॉ कांस्टेंट है वो अगर इस ये पी नोट मतलब पी नोट का मतलब प्योर फॉर्म में vapour pressure के इक्वल हो जाए तो उस केस में जो raoults law है वो ही हेनरी लॉ होगा। क्लियर है। We compare the equation for the Raoult's law and Henry law. It can be seen that the partial pressure of the volatile component or gas is directly proportional to its mole fraction in the solution. Only the proportionation proportionality constant K H differ from the P one naught या P I naught. Thus, Raoult's law become a special case of Henry's law in which K H become equal to P I या P one naught. Clear है। तो अगर K H और P one not equal हो जाते हैं तो raoults law और हेनरी लॉ दोनों ही एक तरह से हैं। तो कह सकते हैं ना हम यहाँ पे कि जो हेनरी लॉ जो हम गैसियस लिक्विड गैसियस स्टेट के लिए या गैसियस सॉल्यूशन के लिए बात कर रहे थे, वही राउल्ट्स ने लिक्विड लिक्विड टाइप के सॉल्यूशन के लिए बोला। क्लियर। ओके, नेक्स्ट टाइप के जो हैं वो हैं vapour pressure of solution of the solid in liquid type of solutions. अब लिक्विड लिक्विड टाइप का हमने बात कर लिया है, अब सॉलिड इन लिक्विड टाइप के solutions, लिक्विड solutions के बारे में और बात कर लेते हैं, उनका vapour pressure किस तरह से कैलकुलेट करते हैं। अभी देखो <clears throat> अभी थोड़ा सा वैसे समझ लो जनरली। देखो हमने अभी बात की थी दो लिक्विड हैं और दोनों लिक्विड जो हैं वो वॉलेटाइल हैं, मतलब दोनों लिक्विड वॉलेटाइल हैं, तो दोनों की वेपर्स बन रही थी, इसकी भी वेपर इसकी भी वेपर। अब एक नॉन वॉलेटाइल आ जाए, इस लिक्विड को हटा के मैंने सपोज लगा दिया एक नॉन वॉलेटाइल, तो इसकी तो वेपर्स नहीं बनेंगी ना, तो vapour pressure किसकी वजह से होगा, सिर्फ एक लिक्विड की वजह से हुआ। यही बात हुई, मतलब टोटल प्रेशर जो है या टोटल vapour pressure जो है वो लिक्विड लिक्विड का ज़्यादा होगा कंपैरेटिवली लिक्विड सॉलिड का। क्लियर है। <clears throat> यही सारी चीज़ें यहाँ पे दे रखी हैं, आगे एक बार पढ़ लेते हैं। Another important class of solution contains the solid dissolved in the liquid. For example, sodium chloride, glucose, urea or cane sugar in water and iodine sulfur dissolved in carbon disulfide.
कार्बन डाइसल्फाइड लिक्विड है, उसमें सल्फर या आयोडीन डिजोल्व हो सकती है, ठीक है। तो ये भी सॉलिड इन लिक्विड टाइप के लिक्विड सॉल्यूशन फॉर्म करेंगे। Some physical property of these solution are quite different from those pure solvent. For example, vapour pressure. We have learned in uh, class eleventh the liquid at a given temperature vapor vaporize and uh, under equilibrium condition the vapour pressure exerted by the vapors of the liquid over the liquid phase is called vapour pressure. Vapour pressure के बारे में हमने ऑलरेडी स्टार्टिंग में पढ़ लिया था, वही vapour pressure की डेफिनेशन दी है। In a pure uh, liquid the entire surface is occupied by the molecule of liquids. Yes, यहाँ पे वही मॉलिक्यूलर लेवल से एक्सप्लेन कर रहे हैं vapour pressure को, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में एक्सप्लेन किया था ना, उसी तरह का एक्सप्लेनेशन। देखो, अगर मैंने एक लिक्विड लिया और वो प्योर सॉल्वेंट है, मतलब प्योर ही एक वॉलेटाइल लिक्विड है, तो उसके सरफेस के ऊपर सारे के सारे क्या होंगे, सारे के सारे लिक्विड के पार्टिकल होंगे, और ये लिक्विड के पार्टिकल किस में जा सकते हैं, वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो सकते हैं। ठीक है, लेकिन अगर लेकिन अगर इस प्योर सॉल्वेंट में मैंने थोड़े से सॉलिड के पार्टिकल्स डाल दिए, है ना, जैसे वन मोल सॉल्वेंट लिया और वन मोल इसमें सॉल्यूट डाल दिया जो कि सॉलिड स्टेट में है, तो इसके जो सरफेस के ऊपर जो लेयर होगी, सरफेस के सबसे टॉप वाले लेयर होगी, उसमें लिक्विड के साथ साथ में कुछ सॉलिड के भी पार्टिकल्स होंगे, मतलब सॉल्यूट के पार्टिकल्स भी होंगे। मतलब पहले जहां पे सारे के सारे पार्टिकल्स वॉलेटाइल हो सकते थे, वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो सकते थे, वहीं हमने सॉलिड ऐड करके क्या कर दिया, उसके लिए स्पेस कम कर दिया, मतलब ऐसे मॉलिक्यूल्स का नंबर कम कर दिया जो वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो सकें। क्लियर है? इसकी वजह से क्या होगा कि जो प्योर सॉल्वेंट है उसकी जो vapour pressure होगा, और एक ऐसा सॉल्यूशन जिसमें solid in liquid in solid type के आ, क्या है, सॉल्यूशन है, इस तरह का सॉल्यूशन है, तो यहाँ ऑब्वियसली किसका vapour pressure ज्यादा होगा, जिसमें प्योर सॉल्वेंट है। Clear? If a non volatile solute is added the solvent to given solution, the vapour pressure of the solution is solely from the solvent alone. This vapor pressure of the solution at the given temperature found be lower than the vapor pressure of the pure solvent at the same temperature. Clear है? मतलब कहाँ किसमें vapour pressure कम होगा, इस सॉल्यूशन का vapour pressure कम होगा। रीजन आप इजीली बता ही सकते हैं, क्योंकि इस सॉल्यूशन में सॉलिड के वजह से जो सॉलिड ने सरफेस ऑक्यूपाई की है वो नॉन वॉलेटाइल मॉलिक्यूल्स ने ऑक्यूपाई की है, जिसकी वजह से वेपर्स कम बनेंगे और vapour pressure कम होगा।
In the solution the surface has both solute and solvent, thereby the fraction of the surface covered by the solvent get reduced. Consequently, the number of solvent molecule escaping from the surface corresponding the reduced, thus vapour pressure is also reduced. The decrease in vapour pressure of the solvent depend upon the quantity of non-volatile solute present in the solution, respectively uh, its nature. For example, decrease in vapour pressure of water by adding one mole of sucrose to one kilogram water is nearly similar to that the produced by adding one mole urea to the same quantity of water in the same temperature. Clear है? मतलब क्या बोल रहा है इसमें? सिंपल से ये ही बोल रहा है कि <clears throat> जो अमाउंट ऑफ मतलब यहाँ पे मॉलिक्यूल्स के नंबर के ऊपर डिपेंड कर रहा है कि vapour pressure किसका कितना रिड्यूस होगा। इसके ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा है कि यहाँ पे आपने जो सॉलिड लिया है वो सॉलिड कौन से टाइप का है, कोई सा भी हो, बस इतना सा है कि जितने ज़्यादा मॉलिक्यूल्स इस सरफेस पे नॉन वॉलेटाइल नेचर के होंगे उतना ही इसका vapour pressure रिड्यूस हो जाएगा। उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने वन मोल सुक्रोज लिया है या फिर वन मोल यूरिया, दोनों ही केस में लगभग सेम ही vapour pressure में रिडक्शन आएगा। Raoult's law in its general form can be stated that for any solution, the partial vapour pressure of each volatile component in solution is directly proportional to its mole fraction. ये हमने स्टेटमेंट देख ही लिया है कि vapour pressure जो होता है, ठीक है, partial vapour pressure of each volatile component, Raoult's law volatile components के लिए बात करता है, वो किसके इक्विवेलेंट होता है, किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, मोल फ्रैक्शन इन सॉल्यूशन, ठीक है, mole fraction of that particular component in solution. In a binary solution let us denote the solvent by one and solute by two, है ना, ये पहले बता दिया। When the solute is non-volatile, only the solvent molecule are present in vapor phase and contribute the uh, vapor pressure. Let P one be the vapor pressure of the solvent, X one be its mole fraction, P one naught vapor pressure in pure state. Then the according to Raoult's law, P one equal to is directly proportional to X one and uh, proportionation sign हटाएंगे तो यहाँ पे P one naught आ जाएगा, तो इस P one equal to P one X one into P one naught. Clear है? तो यहाँ पे सिर्फ एक ही कंपोनेंट है जो वॉलेटाइल नेचर का है, दूसरा जो कंपोनेंट है वो नॉन वॉलेटाइल नेचर का है, इसीलिए जो प्रेशर vapour pressure होगा वो इस तरह से हम लिख सकते हैं। The proportionality proportionality constant is The proportionality constant is equal to the vapour pressure of the pure solvent P one naught. A plot between the vapour pressure and the mole fraction of the solvent is linear. ठीक है, इस तरह का लीनियर रिलेशनशिप होगा। तो कहने का मतलब ये है, जो हमने लिक्विड लिक्विड टाइप का जो सॉल्यूशन के बारे में बात की थी, अगर उसमें से एक लिक्विड को सॉलिड से रिप्लेस कर दिया, मतलब जो सॉल्यूट है उसको सॉलिड से रिप्लेस कर लिया जो कि नॉन वॉलेटाइल नेचर का है, तो उसका vapour pressure एकदम से जीरो हो जाएगा, क्योंकि वो वेपर फॉर्म में कन्वर्ट ही नहीं हो रहा है। तो आ, उसी में आप कह सकते हो जो लिक्विड लिक्विड टाइप के जो solutions हैं उसमें ही हमने एक पार्ट को जीरो कर दिया और उसी के बेसिस पे उसी तरह से हमने यहाँ से या तो उस तर... <coughs> तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि जो लिक्विड लिक्विड टाइप के जो solutions हैं उनमें से एक लिक्विड जो है वो सॉलिड नॉन वॉलेटाइल कंपोनेंट से आ, क्या कर दिया है, डिस्प्लेस कर दिया है। अब नॉन वॉलेटाइल नेचर है तो उसका कोई वेपर नहीं बनेंगे, वेपर नहीं बनेगा तो vapour pressure भी नहीं होगा। तो एक तरह से लिक्विड लिक्विड टाइप के जो solutions हैं उनका एक स्पेशल टाइप हो गया सॉलिड एंड लिक्विड टाइप के लिक्विड solutions, जिनमें सॉलिड की सॉलिड नॉन वॉलेटाइल की वजह से कोई भी vapour pressure नहीं होता है, इसीलिए vapour pressure due to volatile component equal to P one equal to X one into P one naught होगा। क्लियर है, समझ में आ गया। और ये ग्राफ जो है वो इस तरह से इसको हम डिनोट कर सकते हैं। Vapour pressure of pure solvent जो होगा वो इतना होगा, और मोल फ्रैक्शन जैसे जैसे सॉल्वेंट का इंक्रीज होगा उसका जो मोल इसका vapour pressure जो है वो वैसे वैसे इंक्रीज होगा। वैसे भी बोल सकते हो कि जो वॉलेटाइल लिक्विड है ना, वॉलेटाइल लिक्विड जो है उसका जैसे जैसे मोल फ्रैक्शन इंक्रीज होगा, वॉलेटाइल लिक्विड का मोल फ्रैक्शन जैसे जैसे इंक्रीज होगा, वेपर्स इंक्रीज होंगे, वेपर्स इंक्रीज होंगी तो इनका vapour pressure भी इंक्रीज होगा। ठीक है, इसीलिए ये इस तरह की लीनियर लाइन आएगी। क्लियर है, समझ में आ गया। I hope आपको raoults law समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया है, एक बार रिवीजन और करें। नेक्स्ट वीडियो में हम ideal and non ideal solutions के बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। Thank you.